जो मैं चाहूं वो मैं पाऊं, सारी दुनिया पर मैं छाऊं।
ये लोग सही में पत्रकार हैं क्या, या फिर दलाल हैं जो एक्चुअल में बोला जाता है चीन के दल्ले? मतलब मैं तो ऐसा शब्द किसी के लिए प्रयोग में नहीं लाता हूँ, भले वो लिपस्टिक लगाता हो या बाल उजले हो, चीन के दल्ले वल्ले नहीं कहना चाहिए किसी को, भले वो हो, मतलब पत्रकार हैं ऐसा बहुत सारे लोग मानते हैं। अभिसार को 45 लाख गया है, Urmilesh को बुजुर्ग हैं इसके कारण मुझे लगता है 25-26 लाख ही दिया गया, जबकि सीनियर थे तो अब अभिसार के लिपस्टिक का मुझे लगता है खर्चा देखते हुए उनको ज़्यादा दिया गया, Urmilesh तो बाल भी कलर नहीं करता। मेल लीक आप ले लीजिए और उसके बाद इनके आर्टिकल्स पढ़ लीजिए आप जाके NewsClick के, आपको पता चल जाएगा कि इधर से कुछ खाद पानी आया और इधर जो है फसल जो है लहलहा उठती है, और वो फसल जो अब धान की थी गेहूं की, ये पता नहीं चल पाया। अभिसार तो दोनों को एक ही मानता है। समाज को तोड़ने के लिए और समाज में एक पूरा मिस इन्फॉर्मेशन का, डिस इन्फॉर्मेशन का और फेक न्यूज और मैन्युफैक्चर्ड इन्फॉर्मेशन का एक पूरा कैंपेन चलाया गया, और हम और आप उसे ये समझ के कि नहीं यार ये भी ये एंटी मोदी है। नहीं नहीं, वो एंटी मोदी नहीं थे, वो एंटी इंडिया है, एंटी राइजिंग इंडिया है। इतना चाटा चाटते चाटते चरण से ऊपर की ओर कहाँ कहाँ पहुंच गए, चाटते चाटते खून निकाल दिया साला चाट चाट के। जब गुजरात दंगों की इनकी एक हिस्ट्री है, असम के दंगों में इनका हाथ है, तो मैं तो यह भी मान के चल रहा हूं कि मणिपुर में जो अभी हो रहा है उसमें भी अगर हमारी प्रोब एजेंसी जो डिग करे तो पता चलेगा इन लोगों ने पैसे लेके पक्का रिपोर्टिंग की होगी। इन लोगों ने एक तरह से खाली अटैक नहीं किया इंडिया पे। कोविड के टाइम पे पैनिक बांटना, राफेल डील के समय जो है कांग्रेस के साथ मिलकर के परिस्थिति किस तरह की उत्पन्न हुई, वो किसान आंदोलन में डिस्टेबलाइज करने के लिए, उसके बाद फिर सीएए वाला, मतलब किसान आंदोलन से पहले ही, फिर इन्होंने सोचा कि नहीं, हम आर्थिक व्यवस्था पे, इनके अर्थतंत्र पे और इनके उन वेल्थ क्रिएटर्स को हम टारगेट करेंगे जो बहुत अधिक लोगों को रोजगार देते हैं, जो चाइनीज कंपनियों से सीधे टक्कर ले रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, कल सुबह सुबह ईडी ने कुछ जगहों पे छापे मारे और इसमें आप लोगों ने सुना होगा अलग अलग हेडलाइन, चीनी दलालों के ऊपर जो है छापेबाजी हुई। हालांकि इन लोगों को पत्रकार भी कई जगह पे कहा जा रहा है। ये पत्रकार वैसे हैं जिन्हें धान और गेहूं का फ़र्क नहीं मालूम, ये पत्रकार वैसे हैं जो राफेल को लेके, कोविड की वैक्सीन को लेके, कोविड में मरते हुए लोगों को लेकर के, इंडिया चाइना बॉर्डर विवाद जो हुआ था उसको लेकर के और अन्य तरह तरह के भारत विरोधी जो है आर्टिकल और वीडियो ये लोग लगातार बनाते रहे थे। इन पे ईडी ने पिछले कुछ समय में पीएमएलए जो होता है मनी लॉन्ड्रिंग का, उसको लेकर के भी 38 करोड़ की फंडिंग को लेकर छापा मारा था। उसके बाद फिर न्यूयॉर्क टाइम्स में एक रिपोर्ट छपी थी कि कैसे एक नेविल सिंघम करके है, वो है तो इंडियन लेकिन सिटीजनशिप है उसका यूएस का, बिजनेस उसका चीन में होता है, बैठता शंघाई में है, और वहाँ शंघाई से ये कई मतलब एक एक जाल बिछाया हुआ है। जिस तरह से होता है नॉर्मली मनी लॉन्ड्रिंग जो होता है वो इसी तरह से होता है कि आप एक एनजीओ बनाते हैं, एक कंपनी, फिर एक एनजीओ, फिर दूसरा एनजीओ, फिर तीसरा, वो जो है किसी ऐसे रैंडम ऑर्गेनाइजेशन को फंड करेगा, वो फंड जो है किसी तीसरे रैंडम ऑर्गेनाइजेशन को होगा, और वहाँ से फाइनली जहाँ पे इंटेंडेड रेसिपिएंट है उनको जो है वो दिया जाता है। और उसके लिए आप कुछ लेन देन ऑब्वियसली खाली दिया जाएगा तो लिया भी जाएगा कुछ कुछ, तो उन्होंने अब लेने के चक्कर में इन्हें अब देने पड़ गए, वो बात अलग है। हुआ क्या है थोड़ा सा वो बता देता हूँ। न्यूज़ क्लिक जो है 2017 तक एक लॉस मेकिंग एंटिटी थी, कोई नहीं जानता था क्या है। अचानक से इसमें जो है फंडिंग आती है, ज़बरदस्त फंडिंग आती है, और फिर इसके टोन में बदलाव आता है और ये भारत विरोधी और चीन का प्रपंच जो है वो फैलाना आरंभ कर देता है। और उन्होंने क्या क्या फैलाया हम आगे चर्चा करेंगे। अभी यूएपीए की धाराएं लगी हैं, उसमें सेक्शन 16, 17, 18, जिसमें एक टेरर एक्टिविटी का है, टेरर फंडिंग का है, कॉन्स्पिरेसी का है, और है कि आप ऑफेंस कुछ कुछ करते हैं, कंपनियां जब कुछ करती हैं तो उसको लेकर के है। आ, कुछ दलालों से और मतलब तथाकथित पत्रकारों से पूछताछ भी हुई है। आ, रो रोना गाना भी जो इन लोगों का विलाप चलता है वो सारा भी हुआ है। पूछताछ का आधार जो था वो था कि चीन जो है आप लोगों को फंड कर रहा है, और ऐसे कई हमने रिपोर्ट्स देखे हैं। अब पिछले कुछ महीनों में आ, कई फैक्ट चेकर्स ने और आ, कई जो ओसेंट वाले होते हैं, ओपन सोर्स इंटेलिजेंस वाले, आ, हमारे आ, कई मित्रों ने इस पे खुलासे भी किए हैं। हॉकाई है, विजय गजेरा है, बेफिटिंग फैक्ट्स है, इन लोगों ने स्टार बॉय करके है, इन लोगों ने लगातार जब ईडी ने छापे मारे हैं उससे पहले से इन लोगों ने इनकी फंडिंग को लेके और कैसे कैसे ये लोग जुड़े हुए हैं, कैसे कैसे किसके तार हैं, इन्होंने किया था। और उसके बाद फिर ईडी को भी मनी ट्रेल मिला और लगातार 2-3 वर्षों से इस पर कार्रवाई हो रही थी।
शोध एक तरह से चल रहा था और जब इनके पास ट्रेल मिला है, उस तरह के एविडेंस मिले हैं, तब इन लोगों को पूछताछ के लिए बुलाया गया। अब इसको ये उठा लिया गया। और होता नहीं कि लुटेरे वामपंथियों का ये सब होता है, डकैती डाल लो, उसका बोलो नहीं जिंदाबाद जिंदाबाद, हम क्रांति होकर रहेगी, तो ये तो वही सब जो है रोना गाना चल रहा है। और दुर्भाग्य देखिए कि अभिसार ने दो तीन दिन पहले ही ये वीडियो बनाया था जिसमें वो चुनौती दे रहा था,
न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट में यह कहा गया है कि एक बिजनेसमैन नेविल रॉय सिंघम वो NewsClick को फंड करते हैं और उसको लेकर यह तमाम विवाद है। आज मैं चुनौती देता हूं, न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट में बताओ कि Abhisar Sharma का नाम कहां है। चुनौती देता हूं, बताओ। आधे अधूरे दस्तावेज पेश करने से तुम्हारा झूठ सच नहीं हो जाता है।
चुनौती दे रहे थे कि आंटी पुलिस बुला लेगी, यार तेरा कर लेगा हैंडल, और यार जो है वो हैंडल किस तरह से कर पा रहा है उसके ट्वीट से और बाकी चीज़ों से आ, पता चल ही रहा है। तो ईडी ने ये गड़बड़ी जो है बहुत पहले पकड़ ली थी। और उसके बाद आप देखिए न्यूयॉर्क टाइम्स का आता है, और न्यूयॉर्क टाइम्स को तो ये लोग तो अपना वो बाइबल टाइप का मानते हैं। अब न्यूयॉर्क टाइम्स ने जब लिखा कि भाई नेविल सिंघम और ये Ravi Nair और फलाना ढिमका, मतलब बाद में जो एक्सप्लेन किया गया इनकी चाइनीज प्रोपेगेंडा कैसे फैला रहे हैं, तो अब उनको इस पे विश्वास नहीं है। यही विदेशी एक रैंडम कंपनी हिंडनबर्ग रिपोर्ट आती है और अडानी का कितना वर्थ चला जाता है, और उस समय आप इसी सब कंपनियों का, चाहे NewsClick हो, चाहे उसके बाकी जो उससे जुड़े हुए लोग हैं, Paranjoy Thakurta और ये हो गया आपका लिपस्टिक दलाल, सॉरी क्या नाम है उसका, Abhisar Sharma और फिर Ravi Nair, इन लोगों की रिपोर्टिंग आप अडानी पे जाके देख लीजिए कि किस तरह से एक विशियस नैरेटिव इन लोगों ने चलाया था। एक फर्जी का ये उठा करके कुछ बोला गया कहीं पे, हाँ भाई ये एक अंग्रेजी भाई विदेशी कंपनी एक बता रही है, कंपनी क्या है, पांच लोगों का है बस, और उसके ऊपर जो है लगातार एक के बाद एक तरह तरह के आरोप लगते रहे हैं, स्वयं भी वहाँ फंसा हुआ है। तो खैर हम उसमें नहीं जाने वाले, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इन लोगों ने एक तरह से खाली अटैक नहीं किया इंडिया पे। कोविड के टाइम पे पैनिक बांटना, राफेल डील के समय जो है कांग्रेस के साथ मिलकर के परिस्थिति किस तरह की उत्पन्न हुई, वो किसान आंदोलन में डिस्टेबलाइज करने के लिए, उसके बाद फिर सीएए वाला, मतलब किसान आंदोलन से पहले ही ये सब तो चल रहा था जो आप एक तरह से सिविल वॉर टाइप की स्थिति जो उत्पन्न करना चाह रहे हैं। और उसके बाद जब इनको लग गया कि नहीं ये रिफ्ट जो है, चूँकि इंडिया एक होमोजेनस सोसाइटी है और पेशेंस का लेवल जो है भारत का अत्यधिक है, भले ही एक तरह की विचारधारा के लोग लगातार पुश करते रहे, फिर इन्होंने सोचा कि नहीं, हम आर्थिक व्यवस्था पे, इनके अर्थतंत्र पे और इनके उन वेल्थ क्रिएटर्स को हम टारगेट करेंगे जो बहुत अधिक लोगों को रोजगार देते हैं, जो चाइनीज कंपनियों से सीधे टक्कर ले रहे हैं। तो फिर अडानी को लगातार इन लोगों ने टारगेट किया। तो इन सबको उठा करके अब ईडी को उस तरह के सबूत मिले कि नहीं भाई, ये केवल एक तो है, ठीक है पत्रकारिता चल रही है, एक प्रो गवर्नमेंट है, एक अगेंस्ट द गवर्नमेंट है, बहुत कम लोग हैं जो न्यूट्रल हैं, उस तरह का चल रहा है, उसमें कांग्रेस का विचारधारा, कम्युनिस्टों का, ये सब चल रहा है। लेकिन जब आप कहीं से पैसा ले रहे हैं और उसके बाद उद्योगपतियों को टारगेट कर रहे हैं, उसके बाद दंगाइयों के समर्थन में आप आते हैं, दंग, दंगाइयों के साथ Abhisar Sharma की खालिद सैफी के साथ फोटो है जो दिल्ली दंगों के मुख्य आरोपितों में से एक है। जब आप इस तरह से, और जो मेल लीक्स हुए हैं जिसके बारे में मैं आगे चर्चा करूंगा, तब वो बन जाता है कि नहीं भाई अड़तीस करोड़ जो है एक ऑर्गेनाइजेशन को गया, और कहने को तो कुछ कुछ जगहों पे दस हज़ार करोड़ टाइप का बोला जा रहा है कि कोविड के टाइम में और उससे पहले भी इस गवर्नमेंट को डिस्टेबलाइज करने के लिए फंडिंग की गई है, और किन किन लोगों को की गई है वो तो बाद में जांच में धीरे धीरे पता चलेगा। लेकिन NewsClick पे भी अड़तीस करोड़ रुपए का फंडिंग और उसका क्या हो रहा था, तो मेल में जो जो बातें थी वो एक्चुअल में इन लोगों ने की है, उन्हीं लोगों के ईमेल आईडीज़ भी हैं। तो पता चलता है कि नहीं, आप आप कॉल्यूजन में थे, आप कॉन्स्पिरेसी कर रहे थे और आप शत्रु राष्ट्र का प्रोपेगेंडा जो है लगातार भारत में ढकेल रहे थे। इसके बाद क्या हुआ कि जो ही कल छापा पड़ा, उसके बाद दलाल समूह जो है, सॉरी दलाल समूह नहीं कहना चाहिए, पत्रकार अपने आप को लोग कहते हैं, बाकी लोग भी उनको कुछ कहते हैं पत्रकार, और एक्शन में आ गया, हाँ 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 दी, दीदी दीदी मैंने रिपोर्टर्स कलेक्टिव को फ़ोन कर दिया, मैंने रॉयटर्स वाले को कर दिया, मैं विदेशी कुछ अखबारों से बोल रहा हूँ कि हाँ लोकतंत्र की हत्या हो गई है, फादर ऑफ डेमोक्रेसी हो गया, मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी हो गया है। तो ये सब इनके व्हाट्सएप में घूम रहा है जो हम आपको मतलब आपके स्क्रीन पे हम आ, लगा रहे हैं। आ, स्टेट डिपार्टमेंट तक का बयान इस पे जो है लिवा लिया गया। कल के कल में, मतलब यूएस का स्टेट डिपार्टमेंट का एक स्पोक्स पर्सन था, उसने बोला कि हाँ हाँ हम जो है प्रेस फ्रीडम के फल जो उनका होता है। और तो और पाकिस्तान का भी एक चौधरी फवाद है, उसने भी पूरा लिख दिया कि भारत में बताइए लोकतंत्र तो बचा नहीं, पत्रकारों पे हमले हो। तो कौन है वो लोग जो आपके साथ खड़े और पाकिस्तान और चीन कैसे आपके साथ खड़ा दिखता है? तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं आपने उन लोगों का एजेंडा जो है पुश किया ही है।
अब एक जो है ये ये सुनिए, ये दो क्लिप्स हैं, मस्तराम सॉरी एन राम, ये वो हिंदू द हिंदू पेपर चलाता है, तो मस्तराम साहब का, यार बार बार मैं मस्तराम का नाम ले रहा हूँ, एन राम साहब का, एम राम और एन राम में मैं थोड़ा सा वो हो गया। तो उनका कहना है कि भाई चीनी पैसा लेना कोई अपराध थोड़े ना है।
Nowhere does the, in fact, the, no Chinese money is mentioned at all in the New York Times piece. I have it here. It's called A Global Web of Chinese Propaganda Leads to a US Tech Mogul, published on August 5th this year, updated on August 10th. And even if it did, for argument's sake, that is not illegal. You may agree with the particular talking point of this or that country, including China. So that's not an offense under the law and certainly nothing to do with terrorism.
तो यहाँ पे एम राम एन राम जो है वो बार बार कह रहा है कि यार न्यूयॉर्क टाइम्स में जो बात हुई तो उसमें चीनी पैसे की बात कहाँ पे, वहाँ तो बस कहा जा रहा है कि इस आदमी ने चीनी प्रोपेगेंडा को फ्यूल किया है, फंड किया है वो फैलाने के लिए। तो हमारी सरकार कैसे कह रही है कि इसमें चाइनीज फंडिंग है? मतलब अब चूंकि न्यूयॉर्क टाइम्स में पैसे की बात नहीं हुई है तो अब सरकार, मतलब सरकार के पास अपनी एजेंसी नहीं है, सरकार प्रोब ना करे, ईडी उडी जो है ये सब कोई काम का नहीं है। आधे टाइम तुम न्यूयॉर्क टाइम्स को केवल इसलिए मान रहे हो क्योंकि वो विदेशी कंपनी है और उसने जो है फंड की बात नहीं लिखी, खाली बोला है कि चाइनीज प्रोपेगेंडा पुश कर रहे हैं और वो ये क्लेम कर रहा है कि नहीं नहीं वो भी कोई क्राइम तो है नहीं, और आधे टाइम बोल रहे हो कि न्यूयॉर्क टाइम्स में पब्लिश होने से क्या हो जाता है। तो पहले तय कर लो कि उसने जो पब्लिश किया है वो सही है या उसने जो पब्लिश किया है चूंकि न्यूज़ क्लिक का नाम डाल दिया इसलिए वो गलत हो जाता है। अब बात आती है कि न्यूज़ क्लिक है क्या। न्यूज़ क्लिक के बारे में अब ठीक है, वो लिपस्टिक वाला आता है लौंडा, वो बात अलग है, वो बाल वाल झाड़ते हुए शाहरुख के गाने वाने गाता है,
जो मैं चाहूं वो मैं पाऊं, सारी दुनिया पर मैं छाऊं।
उससे इतर भी अब न्यूज़ क्लिक कुछ है ये अभी तक तो मैं नहीं जानता था जब तक ये सब पकड़े नहीं गए Urmilesh ये सब जो है, मतलब खास करके वो ऐसे बुढ़े जिनके बाल सफ़ेद हो गए हैं और वो खद्दर वद्दर टाइप का पहनता हो और ये कुर्ता उर्ता, उनसे आप लोग बच के रहा कीजिए। ऐसे लोग जो है वो पूरी तरह से आप कह सकते हैं कॉम्प्रोमाइज्ड इंडिविजुअल्स होते हैं और इनके एक भी शब्द पे विश्वास नहीं किया जाना चाहिए। अब ये अचानक से ये पोर्टल चर्चा में आता है इसमें जब ये लोग नेविल सिंघम और फलाना डिमका घुमा फिरा के जब फंडिंग वंडिंग होती है इन लोगों की, तब पैसे जो दिए जाते हैं, एक लॉस मेकिंग एंटिटी में दस रुपये प्रति शेयर था और उस शेयर पे प्रीमियम आपको पता है कितना पे किया गया, ग्यारह हजार पाँच सौ दस रुपया प्रति शेयर प्रीमियम। दस रुपये का शेयर ग्यारह हजार पाँच सौ दस रुपये का प्रीमियम दिया गया। उसके बाद क्या है कि ज्यों ही ये ख़रीदा जाता है, मतलब ज्यों ही इसको फंड मिलता है, उसके बाद जो है इनके टेंटिकल्स जो है वो निकलते हैं। और वही होता है ना कि आ, पानी मिलने लगा, खाद मिलने लगा, तो अब ये लोग जो है बेतरतीब इधर उधर बढ़ने लगे। आरंभ होता है राफेल की रिपोर्टिंग से। राफेल पे तो Ravi Nair ने इतना लिखा है, इतना लिखा है, लिखते लिखते साल किताब लिख दी, उस पर आर्टिकल लिखा, उसके बाद किताब लिख दी, और उसके बाद ये Paranjoy जिसके बारे में बोला जा रहा है, नहीं नहीं नहीं, उसका तो कोई ना दोस्त है बीजेपी में ना कांग्रेस में। वो जाके करनाल में राहुल गांधी से मिलता है भारत जोड़ो यात्रा के दौरान और उसको किताब जो है गिफ्ट करता है। और वो किताब जो राफेल के ऊपर विशुद्ध झूठ, मतलब आर्टिकल लिखा, फिर सुप्रीम कोर्ट चला गया मामला, सुप्रीम कोर्ट ने बता दिया कि नहीं भाई इसमें कुछ नहीं, तो उसके बाद भी आर्टिकल लिखता रहा कि सुप्रीम कोर्ट कैसे गलत है, और उसके बाद फिर किताब लिख के, मतलब आप सोचिए कि किस लेवल का है ये पूरा वहाँ पे प्रोपेगेंडा। और Ravi Nair यहीं पे नहीं रुका, अभी तो फरार चल रहा है, वो पकड़ में नहीं आया, उसके ऊपर छापा नहीं पड़ा, वो शायद भाग गया है कहीं पे। Ravi Nair ने अडानी के भी ऊपर एक सूत्री एजेंडा बना लिया था। तो उस वक्त तो कई लोग थे और ये लोग जो है अंडर द रैडार आप कह सकते हैं कि एक तरह से चल रहा था। लेकिन न्यूज क्लिक पे चाहे Abhisar Sharma हो, उन सब की रिपोर्टिंग आप अडानी पे जाके देख लीजिए। एक तरफ रवीश कुमार लगा हुआ था, एक तरफ ये Ravi Nair जो है वो भी लगातार एक के बाद एक आर्टिकल्स लिखे जा रहा था, उसके बाद न्यूज क्लिक पे वीडियोज बन रहे थे। तो ये सारा एंगल भी हमें देखना होगा कि ये लोग कर क्या रहे थे। न्यूज क्लिक केवल और केवल गलत कारणों से ही चर्चा में है, और वो गलत कारण है कि आप जो है एक के बाद एक भारत की, भारत और चीन का सीमा विवाद है, उस पर भी चीन की तरफ से लिखे जा रहे हैं आप। कोविड में इतना अच्छा वैक्सीनेशन प्रोग्राम पूरे विश्व में नहीं है, 200 करोड़ लोगों को वैक्सीन दिया जा चुका है, लेकिन आप जो है उसके अगेंस्ट लिख रहे थे। क्यों? क्योंकि चीन वालों ने आपको मेल करके लिखा था कि आप लिखिए कि चीन कैसे अपनी गलतियों से जल्दी जल्दी सीख रहा है और फिर चीन कैसे कोविड मैनेज कर रहा है। आप सूचनाओं को मैन्युफैक्चर कीजिए, क्रिएट इंफॉर्मेशन करके, इस तरह के मेल है। और उसके बाद फिर आप इस वर्ष तो आपने अडानी पे तो ऐसा किया है, इन लोगों ने गंद मचाया है, पूरा चैनल इनका भरा पड़ा है। और पता चलता है कि ये लोग कहाँ से, कौन, आप सोचिए कि कौन लोग हैं ये, चीन का एजेंडा चलाने वाले कौन लोग हैं ये, आखिर ऐसा क्या है कि आप वही सब एजेंडा चलाते हैं, उसी लाइन में चलाते हैं जो चीन चाहता है, जिससे चीन की मदद हो रही है और पाकिस्तान की मदद हो रही है। तो उसी में ये Ravi Nair, Abhisar Sharma जो है और बाकी भाषा सिंह, Urmilesh और ये सब Pranjoy Thakurta और ये सारे लोग हैं जिनसे पूछताछ की गई। इलेक्ट्रिशियन से लेके एक है, है तो Paranjoy का कोई जानने वाला है, लेकिन एक जोसफ करके इलेक्ट्रिशियन, उसको संभवतः डेढ़ करोड़ रुपये गए हैं। आप सोचिए इलेक्ट्रिशियन है, उसको डेढ़ करोड़ रुपये न्यूज क्लिक से गए हैं, मतलब वही आए हैं घूम फिर के पैसे। अभिसार को 45 लाख गया है, Urmilesh को बुजुर्ग हैं इसके कारण मुझे लगता है 25-26 लाख ही दिया गया, जबकि सीनियर थे तो अब अभिसार के लिपस्टिक का मुझे लगता है खर्चा देखते हुए उनको ज़्यादा दिया गया, Urmilesh तो बाल भी कलर नहीं करता। और इसी तरह मतलब एक पूरी लिस्ट है जो वेफ्टिंग फैक्ट्स वालों ने भी आ, लगाई, वो भी आप आ, देख सकते हैं। सीपीआई का IT cell वाला था, उसको जो है ठीक ठाक फंड किया गया है। तो ये सारे लोग एक तरह की चीज़ जो है वो लगातार बढ़ा रहे थे। एक मेल लीक हुआ और मेल लीक पे आप पद्मजा जोशी जी हैं, उनकी एक रिपोर्ट है, वो देखिए।
This email was written bang in the middle of the COVID outbreak. Let's take a look at this mail that again came from Neville Singham, and it is written to Prabir Purkayastha, who is the founder and editor-in-chief of NewsClick. It says that three article series on China and its handling of the virus. That is the subject of this mail. That three articles have to be written for China's handling of COVID. The second article is going to discuss how China learned quickly when handling the crisis. How quickly China identified the virus genetic sequence, developed the kits, and ramped their production and testing, a contrast to countries like India and the US. The question that needs to be asked though, why would an Indian journalist, on the nudging of an American funder sympathetic to and funded by the Chinese government, want to run down India's handling of the COVID crisis and show China in a good light?
यहाँ पे क्लियरली नाम लिखा हुआ है कि Paranjoy जो है और बाकी लोग जो है ये सब मेल मिलाप कर रहे हैं कि हाँ भाई क्या करना है, चीन का कोई मिस्टर जू है, जेड यू करके, वो बता रहा है कि आपको क्या लिखना है। एक आर्टिकल आप ये लिखिए कि कोविड क्राइसिस कैसे चाइना मस्त हैंडल कर रहा है। फिर उसके बाद एक लिख दीजिएगा कुछ दिन के बाद कि चाइना जो है गलती हुई है लेकिन गलतियों से कैसे तुरंत तुरंत सीख रहा है। फिर एक लिखिएगा कि कैसे चाइना हर चीज़ बेहतर कर रहा है वैक्सीनेशन को लेके, ये सब को लेके, और भारत और यूएस कुछ सीख नहीं पा रहा है, उनसे बेहतर चीन वाले कर रहे हैं। और ये सब मेल लीक आप ले लीजिए और उसके बाद इनके आर्टिकल्स पढ़ लीजिए आप जाके न्यूज़ क्लिक के, आपको पता चल जाएगा कि इधर से कुछ खाद पानी आया और इधर जो है फसल जो है लहलहा उठती है, और वो फसल जो अब धान की थी गेहूं की, ये पता नहीं चल पाया। अभिसार तो दोनों को एक ही मानता है। चीनी पार्टी के आयोजन में शामिल होने की तस्वीरें हैं, नेविल जो है ये, तो वो वर्कशॉप क्यों अटेंड कर रहा था वहाँ पे? चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी का वर्कशॉप क्यों अटेंड कर रहा था? और वो वर्कशॉप अटेंड करता है, उसके बाद मेल आता है, मेल में कहा जाता है आर्टिकल लिखो, और आर्टिकल ये तो कुछ एक मेल लीक हुआ है, बाकी जो मेल होंगे जिसमें ये अंबानी को टारगेट करो, अडानी को टारगेट करो, सूट बूट की सरकार बताओ और बताओ कि ये जो है गलत तरीके से मोदी जो है उसको फेवर कर रहा है, पैसा दे रहा है, ये सारी चीज़ें। तो आप सोचिए कि इसके पीछे कौन लोग हैं और किस तरह से फंडिंग और उसका इम्पैक्ट कैसे समाज को तोड़ने के लिए और समाज में एक पूरा मिस इन्फॉर्मेशन का, डिस इन्फॉर्मेशन का और फेक न्यूज और मैन्युफैक्चर्ड इंफॉर्मेशन का एक पूरा कैंपेन चलाया गया। और हम और आप उसे ये समझ के पकड़े नहीं यार ये भी ये एंटी मोदी है, नहीं नहीं, वो एंटी मोदी नहीं थे, वो एंटी इंडिया है, एंटी राइजिंग इंडिया है, एंटी इकोनॉमिक माइट वाला इंडिया है। और वो चाहते हैं कि हर तरह से चीन जिस तरह से चाहता है, मतलब अरुणाचल प्रदेश के मैप तक बताया गया कि आप ये वाला मैप जो चीनियों ने हमें दिया है वो वाला मैप जो है आप सीमा विवाद पे शेयर करना है, ये सारा चीज़ वहाँ पे चल रहा था। अब प्रश्न आता है कि ये लोग सही में पत्रकार हैं क्या, या फिर दलाल हैं जो एक्चुअल में बोला जाता है चीन के दल्ले। मतलब मैं तो ऐसा शब्द किसी के लिए प्रयोग में नहीं लाता, भले वो लिपस्टिक लगाता हो या बाल उजले हो, चीन के दल्ले वल्ले नहीं कहना चाहिए किसी को, भले वो हो, मतलब पत्रकार हैं ऐसा बहुत सारे लोग मानते हैं। चीनी एजेंडा आप चला रहे हो, कांग्रेस की चरण वंदना लगातार कर रहे हो, मतलब चाट इतना चाटा, चाटते चाटते चरण से ऊपर की ओर कहाँ कहाँ पहुंच गए, चाटते चाटते खून निकाल दिया साला चाट चाट के। दंगाइयों के साथ हो जाते हो और उनके फेवर में फिर वीडियोस बनाते हो। ये सारा जो है, तो ऐसा करने वाले लोग पत्रकार तो नहीं हो सकते हैं।
ये तो किसी पार्टी के कार्यकर्ता होंगे या फिर प्रोपेगेंडा फैलाने वाले, ये तो उपद्रवी तत्व हैं। इनके ऊपर तो सही में यूएपीए लगना जो है एकदम बिल्कुल, और एनएसए लगना चाहिए इनके ऊपर। और ऐसा भी नहीं कि हवा हवाई लगा है, वो तो सबूत है, ईडी के पास सबूत हैं, तो उस तरह फिर अभी धीरे धीरे ये सब पता तो चलता ही रहेगा। राफेल के ऊपर मैंने बोला है कि कितना मिस इन्फॉर्मेशन फैलाया गया, कैसे लोगों के मन में ये डालने की चेष्टा की गई कि लमोंडे करके एक फ्रांस में अखबार है उसने लिखा था, और ये जो मस्त राम सॉरी एन राम जो है हिंदू वाला वो कटा हुआ, इन लोग को कटा हुआ शेयर करने का एक तो गजब का नाम द हिंदू है, काम कटा हुआ वाला करता है, ये ये भी समझ में नहीं आता। उसमें भी उसने डिफेंस मिनिस्ट्री का एक पन्ना शेयर किया था, वो नीचे से जो है वो कटा हुआ था। तो हमें ये भी देखना पड़ेगा कि इन लोगों को क्या हम सही में पत्रकार कह सकते हैं? पीक कोविड के टाइम में जब लोग ऑलरेडी परेशान थे तब आप पैनिक क्रिएट कर रहे थे, तो फिर आप पत्रकार किस हिसाब से अपने आप को कहते हैं? बॉर्डर इशू पे और रेगुलरली आप एंटी इंडिया नैरेटिव जो है वो लगातार फेल करते रहे, एक तरफा आप रिपोर्टिंग करते रहे प्रश्नवाचक चिन्ह लगा के। प्रश्नवाचक चिन्ह वाली ये जो रिपोर्टिंग होती है ना, ये तो मुझे पहले तो वो रिपोर्टिंग होती ही नहीं है। अगर एक पत्रकार स्वयं ही श्योर नहीं है कि क्या राहुल गांधी बनेंगे कांग्रेस के अध्यक्ष, बन जाएंगे क्या, यार जब तुम श्योर नहीं हो किससे पूछ रही हो प्रश्न? तुम्हारा काम इन्फॉर्म करने का, मैग्निफिकेशन का है, तो ये प्रश्नवाचक चिन्ह लगा, क्या सही में राफेल पे सुप्रीम कोर्ट ने दिया अच्छा निर्णय, ऐसे करके तो आप डाउट्स क्रिएट करना चाहते हैं। तो ये मैं ये नहीं कर रहा हूं कि hundred percent of the time question mark लगता है तो ऐसा ही होता है, लेकिन जब व्यूज और विश्लेषण के मामले में और उसमें भी जब सुप्रीम कोर्ट ने कुछ कह दिया या आधिकारिक बयान सेना का आ गया, उसमें आप करें क्या पुलवामा सरकार जैसा कर रही है वैसे ही हुआ था, ये आप कर रहे हो तो आप इफेक्टिवली मिसलीड कर रहे हो पब्लिक को कि आप इस लाइन पे सोचना शुरू कीजिए कि पुलवामा सरकार नहीं करवाया था, राफेल में जो है घोटाला हुआ है और सुप्रीम कोर्ट को इन लोगों ने मैनेज कर लिया, इस तरह चल रहा था। तो इन लोगों का पत्रकार कैसे आ, कह सकते हैं? ये प्रबीर पुरकायस्थ है। अब ये बंदा मतलब ये सब भी उसमें फंसे हैं, इसने सबरंग पोर्टल और इन सब का उसमें भी फंडिंग है। सबरंग पोर्टल क्या है, उसने असम के दंगों के पीछे चीनी पैसा लेकर के और सबरंग Teesta Setalvad से जो है वो जुड़ा, ये वाले पॉइंट पे आप गौर कीजिएगा। सबरंग पोर्टल ने वाइट वॉश करने की कोशिश की असम में जो दंगे हुए थे, और जब कांग्रेस सत्ता में थी उस वक्त वहां पे, तब की बात है।
तो एक दंगा नहीं है, और असम के दंगों में चीनी फंडिंग का हाथ पाया गया। उसी तरह Teesta Setalvad जो हाईली कॉम्प्रोमाइज्ड है, जिसके ऊपर तरह तरह के आरोप लगे हैं, उसका गुजरात दंगों में क्या हाथ था आप जानते हैं। विक्टिम्स को कोच किया गया कि तुम्हें किस तरह से किस एजेंसी को बताना है, फंड के मिसअप्रोप्रिएशन के इसके ऊपर आरोप लगे हैं। इसको भी NewsClick और ये पूरा जो जाल बना होता उसके माध्यम से इन लोगों को भी पैसे पहुंचे हैं। तो जब गुजरात दंगों की इनकी एक हिस्ट्री है, असम के दंगों में इनका हाथ है, तो मैं तो यह भी मान के चल रहा हूं कि मणिपुर में जो अभी हो रहा है उसमें भी अगर हमारी प्रोब एजेंसी जो डिग करे तो पता चलेगा कि इन लोगों ने वहाँ पे भी राइट्स फ्यूल करने के लिए और उसकी मिस रिपोर्टिंग के लिए और सरकार को और पॉपुलेशन को मिसलीड करने के लिए इन लोगों ने पैसे लेके पक्का रिपोर्टिंग की होगी, इसकी भी जांच होनी चाहिए। तो ये लोग जो है ये पत्रकार तो नहीं कहे जा सकते हैं। अब बात आती है चिंतित लोगों के बारे में, थोड़ा जो विलाप कर रहे हैं बेचारे उनके बारे में। प्रेस क्लब जो है वो परेशान हो गया है। प्रेस क्लब एक ही तरह के लोगों के लिए परेशान होता है, और प्रेस क्लब हो या एडिटर्स गिल्ड हो, ये लोग जो है ना, ये वही वो मैं बार बार उदाहरण देता हूँ, गांव में जो बुड्ढे होते हैं उनकी तरह हो गए कि जिनके धोती का पीछे कोई खींच करके भाग जाता है और वो पीछे इधर उधर देखते रहते हैं, करे क्या हुआ क्या हुआ, गाली वाली देते रहेंगे, किसी को डांटते रहते, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। ये लोग बस हैं और अंतिम दिन जो है गिन रहे हैं, इस तरह की इनकी स्थिति है। अभी चौदह पत्रकारों के ऊपर जब जो एक तरह से प्रतिबंध लगाया गया इंडिया अलायंस के द्वारा, तो इन लोग तो तब तो प्रेस क्लब में कोई कोई चिंतन मनन शिविर इस टाइप का तो नहीं लगा, कोई वहाँ पे नहीं गया, किसी ने ये नहीं बताया कि ये अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पे हमला है और पॉलिटिकल रिपोर्टिंग उस पे ये आक्रमण है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो फिर आपकी क्रेडिबिलिटी बचती कहाँ है जो तुम लोग चिंता उनता जो है जता रहे हो। रवीश जो है अपने रूम में ही बैठ के तुरंत से एकदम 720 पिक्सल पे एच डी रिकॉर्डिंग किसी तरह मैनेज करके और उसमें सोचा कि यार क्या बोले क्या बोले क्या बोले, हाँ ये बोलता हूँ कि मोदी ने अभी हाल ही में बनाया है कि बेल आइकन दबाएं, तो पुलिस ने जो है बेल आइकन की जगह बेल दबा दिया लोगों का। उसके बाद बोला वाह रवीश, अरे क्या क्या लिख दिया यार, गजब का, कलम तोड़ के फेंक दो, क्या लिख दिया मैंने, मुझे तो अवार्ड मिलना चाहिए। इस तरह से मुझे लगता है कि रवीश ने जब ये किया होगा उसके बाद तो नाच रहा होगा नंगा होगा घर में।
एडिटर्स गिल्ड अर्नब पे, अमन चोपड़ा पे, मनीष कश्यप पे, इन सब पे ये लोग चुप थे, एक शब्द नहीं बोला गया। आप अगर मैं एक ट्वीट जो है आपके स्क्रीन पे मैं लगाना चाह रहा हूँ, उसमें कुछ नाम है, उन नामों को आप अगर पढ़ेंगे, आप पढ़िए एक एक करके नाम। एशिया नेट न्यूज एजेंसी के ऊपर केरल सरकार ने जो रेड मारा था उस वक्त ये लोग चुप थे। भावना किशोर पंजाब पुलिस ने अरेस्ट किया था, क्यों भाई? क्योंकि केजरीवाल के जो शीश महल वाला प्रोजेक्ट था उसको ये किया था। अर्नब के ऊपर उद्धव द्वारा एफआईआर हुआ था, वो तो सबको पता है। सुधीर चौधरी के ऊपर कर्नाटक में कांग्रेस के खिलाफ रिपोर्टिंग करने के लिए एफआईआर हुई। एबीपी पत्रकार देव माल्या, उसके ऊपर वो, वो वेस्ट बंगाल में इलीगल जो दारू का और ये सब का चल रहा था उस पर चल रहा था, उसको जो है बंगाल सरकार ने आ, पकड़ लिया था। नीलेश शर्मा छत्तीसगढ़ में अरेस्ट हुए क्योंकि उन्होंने कांग्रेस गवर्नमेंट के अगेंस्ट जो है सटायर लिखा था। किशोर के स्वामी, तमिलनाडु पुलिस ने जो है स्टालिन फैमिली को क्रिटिसाइज़ करने के लिए ये किया था। आ, उसके बाद मल्टीपल एफआईआर फाइल हुए अमन चोपड़ा पे क्योंकि उन्होंने राजस्थान के कांग्रेस गवर्नमेंट के ऊपर किया था। अभिजीत मजुमदार का भी एक ट्वीट आप पढ़ लीजिएगा, उन्होंने भी स्टालिन पे कुछ लिखा था और उसके बाद तमिलनाडु पुलिस जो है उनके घर पे पहुंच गई थी। तो इन सब पे तो एडिटर्स गिल्ड चुप रहता है। तो बात वही होती है कि ये पत्रकार नहीं है, ये अनटचेबल लोग हैं, ये अछूत हैं पत्रकारिता के उस इकोसिस्टम के जिसमें जो है कांग्रेस की या वामपंथियों की आप जो है लेफ्ट लीनिंग अगर हैं तो आप उनकी चरण वंदना करते रहिए, तब ये लोग जो है सामने खड़े हो जाते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो ये रजिस्टर भी नहीं करते आपको। अर्नब गोस्वामी पे मतलब आप सोचिए कि देश का सबसे अधिक टीआरपी वाला पत्रकार, सबसे अधिक उसकी कवरेज हो रही थी और उस वक्त चल रहा था, और आप उसको पत्रकार मानने से इनकार कर रहे हैं और आपने उसके सपोर्ट में कोई प्रेस क्लब में ये सब नहीं हुआ, तो फिर अभी जब आप करते हैं तो ये हास्यास्पद ही आ, लगता है। अब प्रश्न ये आता है अंत में कि क्या ये वाकई पत्रकारिता पे हमला है? पत्रकार अगर राह चलते लड़की छेड़ रहा है और उसके ऊपर मामला बनता है तो पत्रकारिता पे हमला नहीं होता है, वो freedom of speech and expression पे हमला नहीं है। पत्रकार भी एक नागरिक है और वो अगर कुछ अवैध कार्य कर रहा है, इलीगल काम कर रहा है, तो फिर उस पे भी भारत की जो दंड संहिता है, न्यायिक प्रक्रिया है, उसके तहत उस पे भी कार्रवाई होगी। पत्रकार आतंकियों को लोकेशन दे रहा है, पठानकोट वाला याद होगा आपको, जब 2008 में वो कसाब वाला चल रहा था तो ये लोग लगातार लाइव रिपोर्टिंग कर रहे थे, और फिर बरखा दत्त का तो पूरा इतिहास यह है कि किस तरह से उन्होंने सैटेलाइट फ़ोन के माध्यम से जो है कैसे कैसे सारे पोजीशन जो है करगिल वॉर में बताए थे।
उसी तरह से दो हज़ार छब्बीस ग्यारह जो हुआ था उसमें भी चल रहा था। तो फिर गवर्नमेंट ने एक गाइडलाइन जारी की कि कोई भी लाइव ऑपरेशन का जब चलता रहेगा तो आप खाली आधिकारिक बयान छाप सकते हैं, आप लाइव कवरेज नहीं करेंगे। एनडीटीवी वाला उस वक्त भी कर रहा था, उसमें भी वो वही कर रहा था जो उसका इतिहास रहा है। वो बता रहा था कि पठानकोट का एयरबेस जो है उसमें कहाँ पे हमारे हैंगर हैं, कहाँ पे हमारे हथियार के डिपो हैं। अब उसके बाद एक दिन का उसके ऊपर बैन लगा था तो भी ये लोग जो है सब जुट गए थे प्रेस क्लब में, प्रेस की स्वतंत्रता पे हमला है। क्या वो प्रेस की स्वतंत्रता पे हमला था? नहीं, वो आप एक अवैध कार्य कर रहे थे, उसके कारण आपके ऊपर एक एक्शन लिया गया। जो एक्शन जिसकी संस्तुति जो है आप सुप्रीम कोर्ट ने भी की, संसद में भी की, और ये लॉ बना हुआ था, ये आपको पता था कि आपको नहीं करना चाहिए, फिर भी आपने किया था। पत्रकारिता पे हमला ये नहीं है कि आप शत्रु राष्ट्र से पैसा लीजिए और मेल में जो आप बता रहे हैं कि नहीं नहीं हमें जो है अरुणाचल प्रदेश का मैप वैसा वाला दिखाना है जो चीन वाला चाहते हैं, और उसके बाद आप पे कोई कार्रवाई होती है कानूनी, तो फिर आपके लिए नहीं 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 ये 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 freedom of speech and expression पे हमला है, घंटी बजा के लोग पहुंच गए हैं, बेल आइकन दबा दिया है पुलिस ने। ऐसे नहीं चलता है। पैसों का जब ट्रेल मिलता है कि किसने आपको पैसा दिया या कहाँ से घुमा फिरा के ऐसे ऐसे करके जलेबी बना के आपके तक पैसा पहुंचता है, मेल मिलता है, और मेल में जो लेख लिखने की बात होती है उसी तरह के लेख आप लिखते हैं, तो ये पत्रकारिता नहीं, ये दलाली है। और दलाली को लेकर के तो वैसे भी लॉज है। आप दलाल हैं, अगर आप दल्ले हैं तो फिर उसके लिए कानून में मतलब है कि दलालों को पकड़ा जाता है और वही कार्रवाई जो है वो हो रही है। लॉस में जाती हुई कंपनी जो है अचानक से करोड़ों रुपए की फंडिंग पा जाती है और उसका कोई और अंत नहीं है, कोई लॉजिक होना चाहिए, वो नहीं है। वो प्रोपेगेंडा लिखती है, पीएमएलए का केस होता है और उसके बाद जो है उसके पत्रकारों के जिस तरह के मतलब जिस तरह के रिपोर्टिंग होती है, जिस तरह से वो वीडियोज बनाते हैं, वो पूरा एक ट्रेल स्टैब्लिश होता है कॉज एंड इफेक्ट का। तो फिर उसके ऊपर जब कार्रवाई होती है तो वो पत्रकारिता पे हमला नहीं होता है। पत्रकारिता पे हमला यह है कि कोई जो है लगातार किसी नेता के बारे में लिख रहा है, प्रश्न पूछ रहा है, और आप उस पे जो है कहीं दूसरे राज्य में उसकी रिपोर्टिंग के कारण कि रिपोर्टिंग तुमने ये कर कैसे दिया, ये सच तो बताना नहीं चाह, आप एनएसए उस पर लगवा देते हैं। पत्रकारिता पे हमला तब होता है जब किसी क्रिमिनल के खिलाफ वो लिख रहा होता है, उसके बाद उसकी गोली मार के हत्या कर दी जाती है। ये होता है पत्रकारिता पे हमला। पत्रकारिता पे हमला होता है जब आप इमरजेंसी लगा के कौन सी चीज़ कहाँ छपेगी नहीं छप छपेगी वो तय करने लगते हैं। भाजपा जैसी तो मुझे नहीं लगता है कि स्वतंत्र पत्रकारिता को सपोर्ट करने वाली कोई संस्था या पार्टी कभी भी भारत के इतिहास में रही है।
कांग्रेस वाले या वामपंथी दल ये सब तो कम से कम पत्रकारिता पे हमले वमले की बात तो बिल्कुल ही ना करें, वो अच्छा नहीं लगता है। आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें अवश्य बताएं कमेंट करके। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहें। मोदी जी का ये मैसेज तो अवश्य ही सुनें। धन्यवाद।
मेरा ये चैनल सब्सक्राइब करें और मेरे हर अपडेट आपको मिले इसके लिए बेल आइकन जरूर दबाइएगा। आप सभी को मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं।